हेलो दोस्तों, Jharkhand टॉक में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना यानी PM-JAY के बारे में, क्योंकि अभी Jharkhand में इस योजना का नाम बदलकर मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना यानी MM-JAY कर दिया गया है। एमएम यानी मुख्यमंत्री। तो आगे इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि नाम क्यों बदला गया है। उससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि इस चैनल पर मैं Jharkhand से जुड़े जितने भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं उनको डिटेल में लेकर आता हूं। तो अगर आप Jharkhand से जुड़े इंपॉर्टेंट न्यूज़ के अपडेट्स पाना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को फॉलो कर सकते हैं। तो आयुष्मान भारत के अंतर्गत जो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है, इस योजना का नाम Jharkhand में अब मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना कर दिया गया है। इस योजना के बारे में आप में से काफ़ी लोग जानते होंगे। ये एक स्वास्थ्य बीमा योजना है। इस योजना के अंतर्गत लाभ पाने वाले परिवार का हर साल पाँच लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा किया जाता है। इस योजना के बारे में आगे हम और भी डिटेल से देखेंगे। पहले जो नाम बदला गया है उसको जान लेते हैं। तो Jharkhand में इस योजना का नाम बदलने की चर्चा काफ़ी पहले से की जा रही थी। पहले इसका पूरा नाम आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना था, लेकिन अब केंद्र से अनुमति मिलने के बाद Jharkhand सरकार ने इस योजना का नाम Jharkhand में आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना कर दिया है। Jharkhand सरकार ने जब इस योजना का नाम बदलने की बात की तो केंद्र सरकार ने कहा कि इस योजना का नाम का जो पहला हिस्सा है आयुष्मान भारत, इसमें बदलाव नहीं होना चाहिए, लेकिन नाम का जो पीछे का हिस्सा है मतलब प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इसको बदलने की अनुमति दे दी। तो हमारे Jharkhand सरकार ने इसी आधार पर इस योजना का नाम अब आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना कर दिया है। वैसे नाम में ज़्यादा बदलाव नहीं हुआ है, केवल प्रधानमंत्री के जगह पर मुख्यमंत्री कर दिया गया है। और इस योजना का केवल नाम बदला गया है, बाकी इसके अंतर्गत पहले जो सुविधाएं मिलती थी वो सुविधाएं पहले की तरह ही मिलती रहेगी। तो नाम बदलने के साथ ही अब गोल्डन कार्ड, गोल्डन कार्ड एक कार्ड होता है जो इसका लाभ पाने वालों के लिए बनाया जाता है, उसमें और जो इसके अलावा अन्य डॉक्यूमेंट्स हैं उसमें भी इस योजना का नाम बदलने की तैयारी शुरू कर दी गई है। तो अब देखते हैं कि Jharkhand सरकार ने इस योजना का नाम क्यों बदला। तो नाम बदलने को लेकर Jharkhand सरकार का यह बोलना है कि ये जो नाम है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इसमें राज्य की हिस्सेदारी के तौर पर Jharkhand सरकार जो है अन्य राज्यों की तुलना में ज़्यादा पैसा खर्च करती है, इसलिए नाम बदलना सही है। असल में क्या है कि Jharkhand सरकार ने गरीबों का हित को देखते हुए इस योजना को व्यापक बना दिया, मतलब कि Jharkhand में अधिक से अधिक गरीबों को इस योजना का लाभ मिले, इसके लिए Jharkhand सरकार द्वारा इस योजना के क्षेत्र को बढ़ा दिया गया है। केंद्र सरकार की इस योजना के अंतर्गत केवल उन्हीं 25 लाख परिवारों को इस योजना का लाभ मिलना था जो कि 2011 में हुए आर्थिक सामाजिक आधार पर पिछड़े लोगों के सर्वेक्षण में शामिल थे। और इसमें जो भी खर्च होता है उसका 60% केंद्र सरकार द्वारा और 40 परसेंट राज्य सरकार के द्वारा दिया जाता है। लेकिन Jharkhand सरकार ने क्या किया कि खाद्य सुरक्षा कानून के दायरे में आने वाले और 32 लाख परिवारों को भी इसमें शामिल कर दिया। मतलब कि 25 लाख के अलावा और 32 लाख परिवार इसमें शामिल हो गए और ये जो 32 लाख परिवार है, इनका पूरा खर्च Jharkhand सरकार अकेले उठाती है। तो इसी कारण Jharkhand सरकार का ये कहना है कि Jharkhand सरकार अन्य राज्यों की तुलना में ज़्यादा खर्च करती है, तो राज्य का भी इस योजना में नाम होना चाहिए। और इसी कारण राज्य सरकार ने प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना का नाम बदलकर मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना कर दिया है और केंद्र सरकार ने भी इसकी मंजूरी दे दी है। आगे इस योजना के बारे में डिटेल में कुछ चीज़ें देख लेते हैं। ये जो योजना है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, अब Jharkhand में इसका नाम है मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना और इसकी शुरुआत हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 23 सितंबर 2018 को हमारे Jharkhand की राजधानी Ranchi से की गई थी और 25 सितंबर को पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती पर इसे पूरी तरह से लागू कर दिया गया था। और प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना दुनिया का सबसे बड़ा सरकारी स्वास्थ्य कार्यक्रम है और इस योजना के अंतर्गत जिसको भी शामिल किया गया है उनके प्रत्येक परिवार का हर साल पाँच लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा किया जाता है। मतलब कि जिनका भी बीमा होगा वो परिवार पाँच लाख रुपए तक का इलाज मुफ्त में यानी कि फ्री में करा सकता है। और परिवार चाहे कितना भी बड़ा हो, जैसे कि माता पिता और उनके कितने भी बच्चे हों, यानी कि एक परिवार में चार, छः या दस कितने भी सदस्य हों, सबको इसी पाँच लाख में इलाज कराना होता है। परिवार का साइज इस पर डिपेंड नहीं करता है और एक परिवार में किसकी कितनी उम्र है ये भी इसमें नहीं देखा जाता है। मतलब कि एक परिवार के सभी लोग, वो चाहे किसी भी उम्र के हों, इस योजना का लाभ उनको दिया जाता है। इसमें इलाज में होने वाले सभी तरह के खर्च को जोड़ा जाएगा, जैसे कि जांच वगैरह या मेडिसिन या अस्पताल में भर्ती होने का खर्च, और अगर अस्पताल से निकलने के बाद भी आपको दवाई वगैरह खरीदना पड़ता है तो उसका खर्च भी इसमें कवर होता है। आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि यह एक बीमा योजना है, तो क्या बीमा यानी कि प्रीमियम के रूप में बाद में पैसा देना होता है? तो इसका जवाब है नहीं, इस योजना में ऐसा नहीं है। आपको कोई भी प्रीमियम या पैसा नहीं देना होता है। जो भी खर्च होगा वो केंद्र सरकार और राज्य सरकार के द्वारा दिया जाता है। ये कार्ड है, इस योजना का लाभ लेने के लिए ये कार्ड बनवाना होता है। इसको आयुष्मान कार्ड या आयुष्मान भारत गोल्डन कार्ड भी बोला जाता है। यहाँ लाभार्थी यानी बेनिफिशियरी का नाम होता है और यहाँ पर उसकी फोटो होती है। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के अंतर्गत तेरह हजार से ज़्यादा अस्पतालों को शामिल किया गया है। इसमें सरकारी और प्राइवेट दोनों तरह के अस्पताल शामिल हैं, जहां पर आपका फ्री में इलाज किया जाता है। इस योजना का लाभ पाने वालों से अस्पताल किसी भी तरह का पैसा नहीं वसूल सकते हैं और इसमें बच्चियों, महिलाओं और वरिष्ठ नागरिकों, मतलब कि जो बुजुर्ग लोग हैं, उनको प्राथमिकता दी जाती है।
इस योजना के अंतर्गत 1300 नई और पुरानी सभी तरह की बीमारियों को इसमें शामिल किया गया है और यह योजना पेपरलेस और कैशलेस योजना है। और इस योजना की एक बहुत अच्छी बात यह है कि इसमें आप भारत में कहीं भी जाकर अपना इलाज करा सकते हैं। यदि आप Jharkhand से हैं और दिल्ली में जाकर अपना इलाज कराना चाहते हैं तो वहाँ भी आप इस योजना के अनुसार फ्री में अपना इलाज करा सकते हैं। और इस योजना के बारे में जानकारी पाने या किसी तरह की शिकायत दर्ज कराने के लिए एक 24 four into seven free helpline number दिया गया है। ये नंबर है वन फोर फाइव फाइव फाइव। तो इसमें आप कॉल करके इससे रिलेटेड कोई भी जानकारी ले सकते हैं। ये कुछ बेसिक चीज़ें थी प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के बारे में। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो ये वेबसाइट है P M Jay dot G O V dot in. यहाँ पर जाकर आप इसके बारे में पूरा पढ़ सकते हैं। यहाँ पर आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। और अभी हमारे Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री हैं बन्ना गुप्ता। ये बन्ना गुप्ता हैं, ये कांग्रेस से हैं और इनका विधानसभा क्षेत्र है जमशेदपुर पश्चिम, मतलब कि ये पश्चिमी जमशेदपुर विधानसभा क्षेत्र से विधायक हैं। और पूर्वी जमशेदपुर यानी जमशेदपुर ईस्ट से एक विधायक हैं जिन्होंने 2019 में हमारे Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास को हराया था। चलिए नीचे कमेंट में उसका नाम आप मुझे बताइए। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको बहुत कुछ जानने को मिला। वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप मुझे इन सोशल मीडियाज़ पर जुड़ सकते हैं या मुझे इस मेल आईडी पर मेल भी कर सकते हैं। Thank you so much. जोहार।